महाभारत की समय अर्जुन अपनी जीत पाने के लिए भगवान शुप से उनका पशुपताश्त्र पाना चाहते थे वो हनुमान से मिले जो अब बूढ़े हो गए थे और एक तालाब के पास पेड़ के नीचे बैठे राम नाम जप रहे थे प्रणाम प्रभु आपके अंदर से ये जो उर्जा निकल रही है उससे मुझे लगता है कि आप कोई और नहीं आप हनुमान हैं आप चिरन जीवी हैं जै श्री राम तुमने सही कहा अर्जुन मुझे एक और धनुर्धर को देखकर काफी खुशी हुई आप जो कह रहे हैं मेरी समझ में आ रहा है लेकिन ये बताए क्या श्री राम की धनुर्ध्या अच्छी थी तुम ये सवाल क्यों पूछ रहे हो अगर श्री राम धनुर्ध्या में निकुन थे तो वो अपने बानों से ही पुल बना सकते थे ना की वानुरों से पत्थरों द्वारा पुल बनवाते ये काम तो वो आसानी से कर सकते थे न? शी राम सब कुछ कर सकते थे लेकिन वो वही रास्ता अपनाना चाहते थे जो एक इंसान अपनाता ऐसा कुछ नहीं जिससे की लगे की वो इंसान नहीं भगवान है इस बालक को शिक्षा की जरूरत है क्यों नहीं अर्जुन मैं तुम्हारे बनाए पुल पर जरूर चलूंगा प्रभू अब तो आपको मेरी बातों पर विश्वास हो गया होगा न कृपिया आप अपना सीधा पैर आगे कीजिए और मेरे बनाए इस पुल पर आप चल कर देखिए जै श्री राम ये क्या मैं तो एक कमजोर सा वानर हूँ मैंने तो हलका सा पैर रखा था और ये पुल तूट गया शायद यही वज़ा होगी कि प्रभू राम ने ऐसा कुछ नहीं किया अरजुन को अपनी भूल का एहसास हुआ और उसने अगनी कुण में आत्मदाह करने की बात सोची एक ब्राहमन ने आकर उसे रुखा उस ब्राहमन ने अरजुन से फिर से वैसा ही पुल बनाने के लिए कहा बाणों का पुल फिर से बन गया हनुमान पुल के बीच में चलनी लगे और इस बार पुल नहीं तूटा हनुमान ने नीचे देखा तो वो हैरान रह गए उन्होंने देखा कि एक बड़े से कच्छुए ने पुल को अपनी पीठ का सहारा दिया हुआ है अरजुन और हनुमान दोनों को नहीं पता था कि हो क्या रहा है तब ही कृष्ण प्रकट हुए अरजुन मैं एक प्रामण का भेश बदल कर आया था ताकि तुम्हारे कौशल को बचा सकूँ इससे मानव जाती को फायदा होगा धन्यवाद भगवान कृष्ण आपने ना सरफ मेरे कौशल को बचाया है बलकि आपने मेरे घमंड को भी तोड़ दिया है जै श्री राम भगवन मेरी गलतियों को माफ कर दीजिये और मुझे आशिरवाद दीजिये अरजुन मैं तुम्हारी विद्या से बहुत प्रभावित हूँ महा भारत युध में मैं तुम्हारे रत के धज में विराजूंगा और तुम्हारी सफलता सबसे पहले मैं ही देखूंगा इससे अच्छा वर्दान मुझे नहीं मिल सकता है प्रणाम भगवन जल्दी करो अपनी पूछ अटाओ जल्दी करो मुझे यहां से आगे जाना है मुझे बहुत सारा काम करना है स्वागत है वायू पुत्र तुम तो मेरे छोटे भाई हो अब मैं तुम्हारे साथ थोड़ा खेलूंगा अगर तुम बुरा ना मानूं तो मेरी पूछ के उपर से चले जाओ तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी पूछ कोई समुद्र है जिसे मैं अपने भाई हनुमान की तरह पार कर लूँगा जल्दी से अटाओ अच्छा तुम मेरे भाई को मैं याद हूँ चिंता मत करो अब तुम मुझे कभी नहीं भूलोगे माफ कर दो मैं बहुत बूढा हूँ हिल नहीं सकता क्या तुम मेरी पूछ को अपने रास्ते से हटा कर पार करने के बाद वहीं वापस रख दोगे ये बाद तो तुम पहले भी कह सकते थे तुमने मेरा समय नश्ट कर दिया ये कहकर भीम नीचे जोके और हनुमान की पूछ को एक उंगली से उठाने की कोशिश करने लगे लेकिन उनसे पूछ नहीं उठी फिर उन्होंने उसे अपने दाहिने हाथ से उठाने की कोशिश की लेकिन पूछ तस से मस नहीं हुई फिर उन्होंने अपने दोनों हाथों से पूँच को उठाने की कोशिश की अपनी पूरी ताकत लगा दी उसे उठाने में लेकिन पूँच फिर भी नहीं उठी आखिरकार वो उसे थोड़ी से उठा पाए लेकिन पूँच उनके हाथों से फिसल गई और भी नीचे गिर गए मेरे भाई वायू पुत्र मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ जिसने समुद्र को पार किया था ये मैंने क्या कर दिया मैं कितना ना समझ हूँ कि मैं आपको पहचान नहीं पाया कि आप हनुमान है लेकिन ये मेरे लिए जीवन का सबसे अच्छा दिन है आज मुझे आपका विश्वरूप देखने को मिला इस ना समझी के लिए मुझे ख्षमा करें मैं अपने से छोटों की बातों का बुरा नहीं मानता मुझे उनके साथ खेलना अच्छा लगता है मैंने अपने भाई भीम के साथ भी तो यही किया आप कितने महान हैं मुझे आशिरवाद दें मैं अपने प्रभू श्री राम की कृपा से सर्वशक्तिमान और सर्वव्यापी हूँ उनके आशिरवाद के अनुसार मैं इस दुनिया के सभी अच्छे लोगों को शक्ति प्रदान करता हूँ खुद से सच बोलो और मन को साफ रखो तुम्हें श्री राम का आशिरवाद मिलेगा जै श्री राम और देखने का मन कर रहा है ना आपको तो जल से जल इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मित्र परिवार सहत मैजिक बोक्स के वीडियोस का आनद ले मैजिक बोक्स हिंदी मजे और सिक्षा की संतुलन तरंग मंच सब्सक्राइब करना मत भूलना